आदम जनजातियों के उत्थान के लिए कई कारे क्रम चला रही हो और करोड़ों रुपए हर साल खर्च होते हैं लंबी चौड़ी घोशनाएं होती हैं लेकिन आज भी ऐसे जनजातियों के गाउं में विकास दूर दूर तक नजर नहीं आती आज हम आपको मांडू के एक ऐसे ही गाउं में लिये चलते हैं पाते हैं आगे की पढ़ाई के लिए लगबग 4 किलो मिटर पैदल इस पत्रीले रास्ते से जाना पड़ता है कि इतना तक पढ़ाय हो रहा और आगे कि सिच्छा के लिए क्या परिसानी होती है दोसरी तरफ नौ प्रात्मिक विद्याले विर्शाठोला स्कूल के प्रधाना ध्यापक विर्शावराओं ने बताया कि सरकार हम लोगों पर ध्यान नहीं दे रही है इसलिए सड़क नहीं बन पाई जिस्त बहुत कचनाई होती है बिजली वाला भी पानी वाला भी नहीं मिल रहा है अपना अदम बहुत गरिम अदमी हाता है का करिया है रोड भी नहीं हाँ कुगा भी नहीं हाँ चपकल भी नहीं हाँ रोड कभी नहीं बना पानी कभी है पर दिक्कत है ना बहराल एक और जहां दिवासियों के विकांस के लिए केंद्रवा राज सरकार सालाना करोड़ों रुपए खर्च कर रही है ताकि आ दिवासियों के दौव में विकांस के पहिये को दोड़ाया जा सके तो वहीं दोसरी ओर बिर्सा टोला गाव सरकारी दावे की पोल खोल रहा है जरुवत है ऐसे में सुबे की मुख्या हैमन सुरेन को कोई धोस कदम उठाने की तब ही बिर्सा टोला जैसे सेख़़ों गाव में भी मूलबूत स्विधायन धरातल में दिखाई देने लगेगी य न्यूस लवन भारत में मांडू से खाली दनवर की रिपोर्ट